हेलो दोस्तों, Geo Guruji Classes में आपका स्वागत है। मैं रोहित शर्मा, सब्जेक्ट अपना Geography. देखिए, मैं आपके लिए आज लेके आया हूं प्रश्न पत्र संख्या तीन। मतलब आपके जो भूगोल प्रायोगिक परीक्षा है उसमें प्रश्न पत्र कैसे आने वाले हैं। अब तक मैंने दो वीडियो आपके लिए बनाए हैं, जिसके अंदर प्रथम पेपर और द्वितीय पेपर, जिसमें मैंने आपको बताया कि आपका जो भूगोल प्रायोगिक का प्रश्न पत्र कैसा आने वाला है। हर बार मैंने क्वेश्चन चेंज कर करके आपको मैंने बताए और हर बार क्वेश्चन चेंज कर रहा हूं, मतलब आप इस वीडियो को देखकर इन प्रश्न पत्रों को उतारोगे तो आपको हर बार नए क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, जिससे आपकी तैयारी भी हो जाएगी। साथ में आपको ये भी पता चल जाएगा कि किस प्रकार से प्रश्न आने वाले हैं। वैसा ही प्रश्न पत्र आज पेपर नंबर तीन मैं आपके लिए लेके आया हूं। ठीक है, अब तक दो पेपर मैंने आपको बता दिए हैं, उनमें भी देखोगे तो आंकड़े, प्रश्न सब कुछ आपको अलग-अलग मिलेगा। आज हम पेपर नंबर तीन की बात कर लेते हैं और जैसा कि आपको पता है, नोट आपके सामने आपको लिखा हुआ आ ही जाएगा कि ये सारे प्रश्न करने अनिवार्य होंगे और सारे प्रश्न जो होंगे वो चार-चार नंबर के होंगे। चार प्रश्न आपको दिए जाएंगे। जैसा कि आपको पता है कि प्रायोगिक की बुक के अंदर आपको चार लेसन दिए हुए हैं, उन चार लेसन से ही हर लेसन से एक-एक क्वेश्चन आपको करने होंगे। ठीक है, मतलब चार क्वेश्चन आपके पास आएंगे पर क्वेश्चन, मतलब हर क्वेश्चन एक चार नंबर का। ठीक है, तो चार क्वेश्चन हो गए तो सोलह नंबर का आपका मैटर हो गया। अब ऐसे ही नया पेपर आपके लिए लेके आया हूं। देखिए, पेपर में पहला क्वेश्चन क्या कह सकता है आपको, आंकड़े से आप क्या समझते हैं। जैसे कि पहला नंबर का जो लेसन है उसमें आंकड़ों से संबंधित वो लेसन है, तो जैसे कि प्रश्न ऐसे आ सकता है, आंकड़ों से आप क्या समझते हैं। ठीक है, अब इसी से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन आ सकता है, आंकड़ों के संग्रहण विधियों के नाम बताने। ठीक है, आंकड़ों के संग्रहण विधियों के नाम बताने या बताई बताइए। ठीक है, आपको आंकड़े क्या है उसके बारे में बताइए, फिर बताना है आपको आंकड़ों को संग्रहण, मतलब आंकड़ों को संग्रहण करने की कई विधियां हैं। ठीक है, मुख्यतः दो विधियां हैं, प्राथमिक आंकड़े और द्वितीय आंकड़े। तो उन विधियों के क्या लिखने हैं, नाम लिखने हैं। फिर प्रत्येक विधि के दो दो स्रोतों का वर्णन करना है। ठीक है, बताइए प्रत्येक विधियों के दो दो स्रोतों का वर्णन कीजिए। ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आ सकता है। अब देखिए इस ये नंबर का डिवाइडेशन मैं बता दूं आपको, चार नंबर का जैसे कि ये मैटर है, तो अब देखिए इसमें क्वेश्चन कितने हैं, तीन क्वेश्चन दिए हुए हैं। जैसे कि एक क्वेश्चन ये है, एक क्वेश्चन ये है और एक क्वेश्चन ये है। तो ऐसा आ सकता है one plus one plus two, ठीक है। तो ये चार नंबर का इस तरीके से आपका डिवाइडेशन नंबरों का हो सकता है। समझ में आ गई बात, ठीक है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर दो पर। अब ये प्रश्न आपको पिछले दो जो पेपर कराए उसमें आपको मिलता जुलता मिलेगा, लेकिन उस तरीके का नहीं है। अब देखो मैंने उसमें तो डायरेक्टली लिखा, मैंने आंकड़े क्या है, द्वितीय स्रोतों का वर्णन कीजिए, आंकड़े किसे कहते हैं, प्राथमिक स्रोतों का वर्णन कीजिए। अब तीसरे तरीके का क्वेश्चन मैंने डाल दिया, आंकड़ों से आप क्या समझते हैं, आंकड़ों के संग्रहण विधियों के नाम बता दो, और फिर प्रत्येक विधि मतलब जो दो विधियां हैं, प्राथमिक और द्वितीय जो विधियां हैं, उनके दो दो स्रोतों का वर्णन कर दीजिए। ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आ सकता है, ठीक है। चलिए ये आपका कौन सा लेसन हो गया, पार्ट नंबर पहला, ठीक है। फर्स्ट लेसन से क्वेश्चन आने वाला है। सेकंड लेसन से क्वेश्चन क्या आने वाला है, देखिए दिए गए आंकड़ों के प्रयोग से लिखेंगे, दिए गए आंकड़ों के प्रयोग से, ठीक है, एक फैक्ट्री है। अब ये क्वेश्चन मैंने पिछले पेपर में भी करवाया था, लेकिन मिलता जुलता, ठीक है। फैक्ट्री में काम करने वाले, फैक्ट्री में काम करने वाले जितने भी लोग हैं उनकी जो मजदूरी है उस मजदूरी की गणना करनी है माध्य प्रत्यक्ष विधि से, ठीक है। करने वाले माध्य प्रत्यक्ष, अब मैंने पिछले पेपर में अप्रत्यक्ष डाला, अब मैंने प्रत्यक्ष विधि डाल दी। प्रत्यक्ष विधि से मजदूरी की क्या कीजिए, गणना कीजिए, या मजदूरी दर की गणना कीजिए, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन आपके सामने, दर की गणना कीजिए। अब क्या पूछ रहा है ये, माध्य पूछ रहा है और वो भी प्रत्यक्ष विधि से पूछ रहा है। समझ में आई बात। अब इसको एक छोटा सा आपका बॉक्स ऐसे दिया हुआ आएगा, ठीक है, और जैसे कि इसमें लिख देंगे क्या, मजदूरी रुपए दिन, जो मजदूरी लोगों को मिल रही है, रुपए कितने मिल रहे हैं और दिन के हिसाब से, ठीक है। और नीचे आ जाएगी श्रमिकों की संख्या, ऐसा डाल दिया जाएगा और फिर इसके आंकड़े सामने दे दिए जाएंगे, जैसे कि 50 से 70, ठीक है, 70 से, सॉरी 70 से कितना हो जाएगा, नब्बे, ठीक है, फिर कितना बताया 90 से, फिर इसके मतलब इनके गैप के हिसाब से आपको वर्ग दे दिया जाएगा, जैसे कि 110, फिर 110 से 130, ऐसे डिवाइडेशन होगा। फिर आपके और आगे बढ़ दीजिए, 130 से 150, ये वर्ग दे दिया आपको, ठीक है। इसमें आवर्ती एफ दे दिया जाएगा, एफ की आवर्ती क्या है, ठीक है, जैसे कि 10 है, 20 है, 25 है, ठीक है, ऐसे आवर्ती आपके सामने दे दी जाएगी, 35 है, 9 है, ठीक है। ये आपके माध्य अब प्रत्यक्ष विधि से ज्ञात करना है, ठीक है, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष दो विधियां हैं, मैंने डाल दिया प्रत्यक्ष विधि, ठीक है। ऐसा सवाल आपके सामने आ सकता है। चलिए अब इसके अंदर अथवा का क्वेश्चन आपके सामने डाल दिया जाएगा, अथवा में माध्यिका की गणना करवाएगा आपसे, ठीक है। निम्न आंकड़ों के प्रयोग से या निम्न आंकड़ों के लिए माध्यिका की गणना कीजिए, ठीक है। अब गणना कर लीजिए, आ, जैसे कि इसके अंदर आपके आंकड़े दे दिए जाएंगे उसी तरीके जैसे ऊपर दिया है, और संख्या डाल दी जाएगी, जैसे कि वर्ग ऊपर और नीचे आवर्ती डाल दी जाएगी, इसको एफ बोलते हैं, ठीक है। अब वर्ग में किस तरीके से, जैसे कि 50 से 60, 60 से 70, 70 से 80, 80 से 90, 90 से 100, 100 से 110, ऐसे दे दिया जाएगा, ठीक है। 50 से 60, 60 से 70, 70 से 80, 80 से 90, 90 से 100, ठीक है। और आगे बढ़ना चाहो जैसे कि 100 से 110, ठीक है। इसमें आवर्ती दे दी जाएगी, जैसे कि 3 है, जैसे कि 7 है, जैसे कि 11 है, 16 है, 8 है, जैसे कि 5 है। ऐसा सवाल आपके सामने दे दिया जाएगा और ये सवाल होगा 4 नंबर का, ये मैटर होगा। क्लियर आगे बात समझ। अब आपको इच्छा हो तो माध्य प्रत्यक्ष विधि से काम कर लो, या आपकी इच्छा हो कि माध्यिका की गणना करनी है तो माध्यिका की गणना कर लीजिए। समझ में आ गई बात, ठीक है। अब कुछ मिलते जुलते आपको पिछले पेपर में मिल जाएंगे, कई पेपर में आंकड़े चेंज हो गए, जैसे ये ऊपर वाला क्वेश्चन ही चेंज हो गया, ठीक है। ऐसे समझ में आ गया होगा, यहां तक आप उतार लीजिए। देखिए प्रश्न संख्या आप 3 की बात करते हैं और लेसन नंबर कौन सा होगा, 3 ही होगा, ठीक है। अब इसमें पूछ लिया जाएगा जैसे कि वृत्त आरेख के बारे में, इसमें भी अथवा का क्वेश्चन डालेगा वो, है ना। निम्न आंकड़ों को वृत्त आरेख में प्रदर्शित कीजिए। निम्न आंकड़ों को वृत्त आरेख में प्रदर्शित कीजिए, ठीक है। ऐसा सवाल आ जाएगा, चार नंबर का ये मैटर होगा और आपके सामने नीचे सारणी दी हुई आएगी इस तरीके से, और इसमें आपको पाई डायग्राम जिसे हम बोलते हैं वृत्तारेख, इस तरीके से गोला बना के मैंने आपको बार बार बताया है, और इस तरीके से आपको डिग्रियां बनानी इसमें ना। तो आपको जैसे कि इसमें डाल दिया जाएगा, जैसे कि कोई प्रदेश है, ठीक है ना, ऐसा सवाल आ जाएगा। अब ये अलग है, ये आपको क्वेश्चन अलग मिलेगा उन पेपरों से, ये पेपर, ये क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा दूसरे पेपर के अंदर। ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है जैसे कि प्रदेश डाल दिया, अब हमारे देश से भारतीय निर्यात का प्रतिशत बता देगा कि भारत में इन क्षेत्रों में कितना निर्यात होता है, ठीक है ना, लिख देंगे भारतीय निर्यात का प्रतिशत, ठीक है, का प्रतिशत, ठीक है, प्रदेश हो गया और भारतीय निर्यात का प्रतिशत हो गया। अब निर्यात कहां पर हो रहा है, जैसे इसमें डाल दे यूरोप में हो रहा है। अब यूरोप में कितना हो रहा है, जैसे कि 20.2 प्रतिशत हो रहा है, ठीक है, यहाँ प्रतिशत लगा देंगे। फिर आगे बढ़िए, जैसे कि अफ्रीका में हो रहा है, कितना हो रहा है, 6.5 प्रतिशत हो रहा है, ठीक है। और आगे बढ़िए, जैसे कि अमेरिका, एशिया में हो रहा है, अमेरिका, ठीक है, एशिया, ठीक है, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया में भी हो रहा है। ऐसे आंकड़े आपको दिए हुए आएंगे और फिर आपको क्या निकालना है, वृत्त आरेख बनाना है। 14.8 प्रतिशत हो गया, जैसे कि 56.2 प्रतिशत हो गया, जैसे 2.3 प्रतिशत हो गया। अब ऐसे आंकड़े आपको दे दिए जाएंगे और बोल दिया जाएगा कि भैया वृत्त आरेख का निर्माण कर दीजिए, ठीक है। वृत्त आरेख आपको सबको बनाना आता ही है, इनको सबको जोड़ दीजिए और एक सूत्र लग जाएगा कि x का प्रतिशत बटा कुल मान इंटू तीन सौ साठ। ये इसका सूत्र है जो आप जानते ही हैं, आपके टीचर्स ने बता दिया होगा इस तरीकों की वृत्त आरेख किस तरीके से निकाला जाता है, फिर वो डिग्री बनेगी, ठीक है। इसी के अंदर एक क्वेश्चन और डाल देगा, मान लीजिए आपको ये क्वेश्चन नहीं आता है, भाई मेरे को तो नहीं बनाना आता है, तो इसी के अंदर एक क्वेश्चन डाल देगा, निम्न में से किन्हीं दो पर कमेंट कीजिए, मतलब टिप्पणी कीजिए, ठीक है। अब दो कौन से होंगे, जैसे कि दे दिया आपको प्रवाह सचित्र किसे कहते हैं, प्रवाह सचित्र किसे कहते हैं, इसके बारे में बता दो साहब। इसके अलावा आपको जैसे एक क्वेश्चन दे दिया, बिंदुकित मानचित्र क्या है, बिंदुकित मानचित्र, ऐसा क्वेश्चन दे दिया आपने, है ना। और जैसे कि वर्णमात्री किसे कहते हैं, वर्णमात्री मानचित्र क्या होता है, वर्णमात्री मानचित्र ये आपकी किताब में है, आप देखना उसके अंदर सब मिलेगा आपको। सम्मान रेखा मानचित्र क्या है, चौथा डाल दिया, सम्मान रेखा मानचित्र। अब कोई जरूरी नहीं है कि आप वृत्त आरेख बनाओ, आप इसमें से भी कोई सा भी दो टिप्पणी, जैसे ये आ गया ये आ गया, दो का आंसर लिख दीजिए। समझ में आ गई होगी आपको, है ना, क्या करना है आपको। इसी के साथ में चौथे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। ये पार्ट नंबर किसमें है, तीन के अंदर, चार नंबर का मैटर आने वाला है, ठीक है। चौथा जो लेसन है वो आपके भौगोलिक सूचना तंत्र से संबंधित है। जैसे कि आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भौगोलिक सूचना तंत्र क्रियाओं के अनुक्रमों का वर्णन कीजिए, शुरू में आपको मिलेगा, देख लिख लीजिए भौगोलिक सूचना तंत्र, ठीक है। आपका जो भौगोलिक सूचना तंत्र है उसकी जो क्रियाएं हैं, उसके जो काम हैं, क्रियाओं के अनुक्रमों का, अनुक्रमों का क्या कीजिए, वर्णन कीजिए। अब ये क्वेश्चन आपको पिछले पेपर में मैंने नहीं दिया था, इस पेपर में मैंने ये क्वेश्चन डाल दिया है, ठीक है। भौगोलिक सूचना तंत्र की क्रियाएं जो हैं, उसके जो काम हैं, उस कामों का वर्णन आपको इसमें करना है। लेसन नंबर चार में दूसरा तीसरा ही पेज है जिसमें आपको ये क्वेश्चन आपको आंसर सहित मिल जाएगा, ठीक है। अब इसमें भी आपको अथवा दे दे, मैंने पहले भी कहा था कि आपको एग्जामर जो होगा वो अथवा में काफी क्वेश्चन देने वाला है, क्योंकि चार ही तो क्वेश्चन है। और इसमें भी आपको देखो आपको दूसरा क्वेश्चन बताया उसमें भी अथवा है, चाहे माध्य करो चाहे माध्यिका करो। फिर दूसरा तीसरा मैंने बताया आरेख वाला, वृत्त आरेख वाला, इसमें वृत्त बनाइए या फिर इसमें से टिप्पणी कर दीजिए। इसमें भी देख लीजिए चौथा क्वेश्चन है, चौथे लेसन में से भौगोलिक सूचना तंत्र की क्रियाओं का अनुक्रम का वर्णन कीजिए। अब इसी लेसन से एक क्वेश्चन और दे दे, जैसे कि चित्र रेखा पुंज है, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं रेस्टर, ठीक है, इसका वर्णन, या फिर हम कहें एक होता है वेक्टर, ठीक है ना, वेक्टर होता है जिसे हम बोलते हैं सदिश वेक्टर, ठीक है ना, आ, जैसे कि लिख देंगे चित्र रेखा पुंज, इसको तो क्या बोलते हैं रेस्टर, एवं एक होता है सदिश, इसको बोलते हैं वेक्टर, में अंतर बताना आपको, ठीक है। ये जो दोनों आंकड़ा जो मॉडल है इसके मध्य में अंतर बताना आपको, ठीक है। तो चित्ररेखा पुंज, रेस्टर एवं वेक्टर, सदिश वेक्टर के आंकड़ा मॉडल में अंतर बताइए। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन आपके सामने दे देगा, चित्र रेखा पुंज रेस्टर सदिश वेक्टर जो आंकड़ा मॉडल है उनके बीच में आपको अंतर स्पष्ट करना, चार नंबर का मैटर ये होगा। अब दोनों में से आपको जो इजी लगता है या तो ये कर दीजिए या फिर ये कर दीजिए। ठीक है, इस तरीके से चार लेसन में से मैंने आपको चार क्वेश्चन आपको बता दिए, कैसे करना है आपके सर ने आपको बता दिया। बाकी आगे जो वीडियो होंगे उसमें मैं आपको ये हल करके भी बताऊंगा। अभी केवल मैं आपको पेपर बता रहा हूं, बाकी मेरा इंतजार मत करना कि मैं कब बताऊंगा। बाकी मैं आपको पेपर बता रहा हूं, इन पेपरों को आप अपने टीचर को बताइए और ये कहिए कि सर ये क्वेश्चन है, इन क्वेश्चनों को हल कराइए, तो आपके लिए अच्छा होगा। आपको ये पता चल जाएगा कि किस किस तरीके से क्वेश्चन आने वाले हैं। आपके टीचर के लिए भी अच्छा हो जाएगा कि उनको पेपर बनाने की जरूरत नहीं होगी, आप यहां से भी पेपर उठा के उनको दे सकते हैं। और ऐसे ही प्रश्न आने वाले हैं। अभी मैंने आपको तीसरा पेपर बता दिया, बाकी अभी मैं चार पेपर आपको और बताने वाला हूं। इंतजार करते रहिए मेरे वीडियो का। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें, जिससे नए नए वीडियो आप तक पहुंचा सकूं। धन्यवाद।